आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरह आप 2.5 मीटर कपड़े में यानि कि धाई मीटर कपड़े में पटियाला सलवार बना सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो तो ये है मेरा कपड़ा और इसे मैंने सबसे पहले इस तरह विड्ट वाइस फोल्ड कर लेना है तो जो सीधा साइड है वो हमने अंदर की तरफ रखा है और उपर की जो रॉंग साइड है यहां से हम मार्किंग करेंगे इस तरह आप अपना मेशरमेंट लगाएं और सेम यही कालकिलेशन करें तो लेंथ है 38 इंच और हिप्स की जो मेशरमेंट है वो है 40 इंच उसके बाद हमें अपने बेल्ट काटनी है तो बेल्ट की जो लेंथ होगी वो होगी 6 इंच जिसमें की हम 2 इंच प्लस कर लेंगे जो की सीम कर रहे हैं तो टोटल जो फैब्रिक की लंबाई होगी वो होगी 8 इंच और बेल्ट की जो विट्ट होगी वो होगी आपकी हिप्स की मेशरमेंट उसको आप आधा कर लीजे और उसमें 6 इंच प्लस कर लीजे जैसे कि मेरे हिप्स की मेशरमेंट है 40 इंच तो उसका आधा हो इस तरह फोल्ड कर लिया है और इस तरफ से मेरा कपड़ा फोल्डेड है और दूसरी तरफ से खुला हुआ है तो सबसे पहले हम 8 इंच लंबा कपड़ा मेजर कर लेते हैं एक साइड से यह देखिए इस तरह मैंने मेजरमेंट दे दी है 8 इंच की और एक लाइन बना लेंगे अब इस कपड़े की जो विट्थ है वो है 21 इंच यह देखिए आप देख सकते हैं 21 इंच लेकिन मुझे 26 इंच चाहिए तो इसमें मैं 5 इंच का कपड़ा यहाँ पे बाद में जोड लूँगी तो पहले हम इसे 21 इंच को ही काट लेते हैं तो यह हमारा बेल्ट का कपड़ा कट गया है अब हम अपने सलवार के जो रेक्टांगिलर पार्ट्स हैं वो काटेंगे तो 16 इंच इसके लिए मैं मेजर्मेंट लूँगी तो आप 15 या 16 इंच ले सकते हैं तो यहाँ मैं 16 इंच ले रही हूँ और 16 इंच पे निशान लगा रही हूँ अब हम लाइन खीच लेंगे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे तो यह हमारा एक पैनल तयार है अब दूसरे पैर के पैनल के लिए भी हम 16 इंच का कपड़ा काटेंगे तो कपड़े को मैंने उसी के उपर इस तरह रखा है और कट कर दिया है यह देखे दो पैनल तयार है हमा सलवार के इन पैनल की लंबाई दे देते हैं तो इसको मैंने एक दूसरे के उपर इस तरह रख दिया है यह देखे हमारे दोनों पैनल से एक दूसरे के उपर मैंने इस तरह रखा है और अब मैं सलवार की लेंथ यहां पर मेजर करूंगी तो जो मेरा टोटल सलवार की लें 32, एक इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ, सीम अलाउंस के लिए, एक्स्ट्रा ले ले लेते हैं, एक इंच, तो 33 हो जाता है, तो यहां मैं 33 इंच पे निशान लगा रही हूँ, लाइन खीज देंगे, और अब हम इसको कट कर लेंगे, तो यह हमारे पास 33 इंच लॉंग सल्वार का पैनल तयार है, यह देखे, यह देखे, यह 33 इंच है, और इतना कपड़ा हमारे पास बच गया है, इससे हम वेल्ट में जो कपड़ा कम पढ़ रहा था, वो cut कर लेंगे और पाचे बना लेंगे अब ये देखे ये कपड़ा हमारे पास बचा हुआ है तो इसे हम इस तरह यहां से उठाएंगे और इस तरह फोल्ड कर देंगे तो पहले हमने width wise फोल्ड किया था और अब हम length wise फोल्ड कर रहे हैं ये देखे इसको इस तरह से अच्छे से सेट कर ले और जो फोल्डिंग वाला side है वो आपकी तरफ आ जाएगा और खुला side दूसरी तरफ है ये देखे ये कपड़ा मैंने set कर दिया है इस तरफ से ये खुला हुआ है और folded side मेरी तरफ है अब हम सलवार की length यहाँ पर फिर से mark करेंगे तो मेरे सलवार की length का जो marking था वो था 33 inch तो 33 ही यहाँ पर दुबारा लगाएंगे और दूसरी तरफ भी 33 लगाएंगे लेकिन इस बार हम opposite side से लगाएंगे ये देखे इस तरफ से इस तरफ 33 inch का निशान मैंने लगा दिया है और अब इन दोनो points को line देखे straight मिला लेंगे ये हमने marking दे दी है दोनो points को मिला दिया है अब हम इसको cut कर लेंगे ये हमारे panel cut चुके हैं side से ये जो जोड है इसे भी cut कर लेते हैं और इस तरह आप देख सकते हैं हमारे 4 panel तयार हैं दोनों पैरो के लिए इसे हम इस तरह सेट करेंगे ये देखे तो मेरे सलवार की जो आसन होगा वो होगा 14 inch का तो यहाँ पर मैं उसको measure कर लेती हूँ तो ये देखे ऊपर 6 inch की belt आ जाएगी 6.5 inch मैं ले लेती हूँ और यहाँ पर मुझे 15 inch नीचे कपड़ा मिल रहा है तो 1 inch सिलाई में चला जाएगा तो मुझे exact 14 inch की यहाँ पर आसन मिल जाएगी तो ये हमारे panel और कलियां तयार हो गई हैं सलवार की अब हम belt को पूरा कर लेते हैं तो ये देखें ये मेरी belt का कपड़ा 21 inch का था और मुझे 26 inch कपड़ा चाहिए तो यहाँ पर ये जो कपड़ा बचा हुआ था इसमें से मैं 5 inch का कपड़ा यहाँ पर adjust करूँगी तो मैं 6 inch का यहाँ पर कपड़ा काट लेती हूँ क्योंकि आधा-धा inch सिलाई में चली जाएगी तो यहाँ मैं 6 inch पर marking लगा रही हूँ अगर आपके सलवार में कपड़ा कम पड़ता है जो की पड़ेगा ही belt में तो आप इस तरह से उसको जोड़ के पूरा कर सकते हैं तो यह देखे यह 6 inch पर मैंने fold ले लिया है और इस तरह इसको हम यहाँ पर set करेंगे तो यह देखे अब मेरा यह belt 26 inch का तयार हो जाएगा नीचे का यह जो extra कपड़ा है इसे भी हम बराबर कर लेते हैं belt के यह देखे अब हम इसको सिलाई के वक्त यहाँ से सिल देंगे तो इस तरह हमारी belt भी तयार है और इस बाकी बचे कपड़े से हम सलवार के पाचे तयार कर लेंगे तो इस तरह आप देख सकते हैं हमारे पटियाला सलवार की कटिंग हो चुकी है और इसे बहुत ही आसानी से हमने कट कर लिया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें, कॉमेंट करें और मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार